हम अब अच्छी तरह फाइल को प्रॉपरली डिस्कस कर दें। तो हम यहाँ पे जो हमारी फाइल है उसमें क्या करेंगे, एट द रेट हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम को रिप्रेजेंट करता है। तो स्टार्ट ऑफ अथॉरिटी में हमने क्या कर दिया, fully qualified, fully qualified domain name F Q D N भी बोल देते हैं, वो स्पेसिफाई कर देना है। हमारे केस में ये क्या होगा, master dot example dot com dot होगा। ये हमारा डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर का ईमेल एड्रेस है। फिर हमने सीरियल नंबर दे दिया है डेट के हिसाब से। ये रिफ्रेश इंटरवल है वन डे कि कितने देर बाद जो स्लेव सर्वर है मास्टर को कनेक्ट करेगा फॉर अपडेशन के लिए। अगर वो master server बिजी है तो ये रीट्राई है वन आवर के लिए। अगर master server डाउन हो जाता है तो वन वीक हमारा क्या है कि स्लेव कितनी देर तक क्लाइंट की क्वेरीज हैंडल करता रहेगा अगर master server हमारा डाउन है। तो ये थ्री आवर्स हमारा नेगेटिव कैशियर के लिए है कि अगर कोई हम किसी का हमने क्वेरी किया उसकी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है nameserver के बाद, जो भी हमारे पास आंसर आएगा रिजॉल्वर उसको कैशे में रख लेगा और तीन घंटे तक फिर वो उसको कंटेक्ट नहीं करेगा। जहाँ कोई फिर क्वेरी करता है तो वो अपने कैशे से ही इंफॉर्मेशन दे देगा। फिर हमने nameserver स्पेसिफाई कर दिया कि हमारा nameserver क्या है, मास्टर है, क्योंकि हमने अभी एक ही मास्टर ही इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। जब हम स्लेव करेंगे तो फिर दो की एंट्री कर देंगे। फिर हमने बता दिया कि हमारे पास एक मेल सर्वर भी है, वो भी मास्टर पे है, तो हमने MX रिकॉर्ड क्या करता है, मेल सर्वर के बारे में बताता है, तो हमने प्रायोरिटी स्पेसिफाई कर दी। फिर ये सबसे इम्पॉर्टेंट रिकॉर्ड है कि भाई ये मास्टर का IP address क्या है, तो वो हमने ए रिकॉर्ड से कर दिया, एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट एक है। तो एलायस है हमारे पास, हमने जो छः alias W W download, mail, S M T P, I map, pop, ये किसके कर दिए हैं, मास्टर के कर दिए हैं। अब हम क्या करते हैं, इस फाइल को क्रिएट करके देखते हैं प्रॉपरली।